नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका आपने यूटूब चेनल आदर्श किसान मार्ट पर तो आज हम आपको बताएंगे कि किस तरीके से गमले सिमेंट के जो गमले हैं कॉमर्शिल यह आप किस तरीके से तयार कर सकते हो क्योंकि एक वीडियो हमने बनाया था और वो डाला थ से भी अबव उसमें अभी व्यूज है और थोड़ी सी कि उससे वीडियो में कमिया रह गई थी उसको पूरा करते हुए क्योंकि उसमें कई जो दोस्त थे उन्होंने कई इंक्वाइरी पूछी हमें वो सारी सम्मीट करते हुए आज संपुन वीडियो में बनाके और आपको बताऊँगा कि किस तरीके से इसमें क्या चीज या क्या मेटेरियल यूज होता है कहां यह मिलता है किस तरीके से आप इसे पर्शेज कर सकते हो वो सारी संपुन जानकरी आपको मिलेंगी तो आप देख सकते हुए गंले हमारे पास में 10 इंची का है 8 इंची का है 12 इंची है वह गंले हम बनाते हैं और सेल आउट भी करते हैं और किसान भाई है या फिर प्लांट लवर है या उपश में लगाना चाते हो किसी भी जगह इसको यूटिलाइज कर सकते हो तो यह काफी अच्छी क्वालीटी की हमनी गमले तैयार कर रए हैं और इसमें कोई सिकाइए नहीं आती और कम से कम यह दो साल तक है कमले चलते हैं यह जो आप देखर Tennessee का गबला है और काफी अच्छी क्वालीटी का गमला है बजड़ी से बेर हम जिन आफ जियर कर रहे जाता है और पानी है वो छोडने लग जाता है इसमें तो साल बर्ज 6-8 महीने में ये खराब हो जाता है तो अभी जो हम गंबले तयार करें हैं बिलकुल ये बजरी से तयार करवा रहे हैं और आप देख सकते हो बिलकुल ये बनाज की बजरी है और काफी अच्छी क्वालिट है हमारे पास में जो हमने मंगवाया है डायरेक्ट लिये बनाज से हमने पर्चेज की है तो काफी अच्छी क्वालेटी की है बजरी है हमारे पास में तो ये सोईला भी यूज करें इसके अलावा हम इसमें 5-1 के इसाब से बना रहे हैं ये हमारे पास में सिमेंट है अल्ट ये अच्छा और strong गमला तयार होगा तो ये मिस्ट्री जी हैं तो ये अभी इसमें डालेंगे आपके पास सामने देख सकती हैं ये हम इसमें सीमेंट मिला रहे हैं तो ये चार अनुपात एका भी ले सकते हो पांच अनुपात एका भी ले सकते हो ज्यादा खास फरक नहीं बटे आप घर पे अगर यूटिलाइज गर रहे हो तो आप इसको चार अनुपात एक रखे और ये जो संपून जानकारी किस तरीके से गमला बनाया जाता है किसे इसक कुछ हम आपको बताएंगे और आप हमारे चैनल पर अगर नए हो तो हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें लाइक करें और सेर करें क्योंकि सभी परकार की जो वीडियो है हम डालते हैं गमले बनाने से नरसरी से संबदी लेंडिके से संबदी जितने भी गांडनिंग से संबदीत टूस है सारा वीडियो हम डालते रहे इसमें तो आपका इन 1946 होगा इस तरीके से अब डालने के बाद में इसको mix करना घार 59 मा यहार इसे नहीं हो पैये और कम इसे से कम गमले के की पना काफी रखाय वास में हो बना करने अ करो मादानी और और Venue थे गमले के बनाफल देता जो तो इसमें theatronka10 दिन में वह में। गमले की काफी ज़र्वत रहती है एक बार मैं बताना जाओंगा आपको जो यह इन्हों ने तीन दिन में गमले तयार किया है हमारे पास में तो यह गमले आप देख सकते हो यह अभी कल बनाये थे आज इसको निकाल देंगे और निकालने के बाद में इसमें पानी भरा जाता ह है यह आप देखे और काफी अच्छा इस्ट्रोंग है अलग-अलग साइज और अलग-अलग सेफ के इस आप से यह देख सकते हो आप यह जो गमला है वह हमने पाये हैं इसके नीचे वह बना रहे हैं बाकी यह एक डिजाइन है मारे पास में दस इंची बारा इंची 16 18 और 20 इंची 22 इंची इतनी परकार के हम गमले बनवाते हैं इसमें गमले तयार हो चुके हैं फिर इन में दो दिन के आसपास हम इन में पानी डालते हैं जैसे ही सूख जाता है तो चार शे पांत दिन में गमला सेला उठके लिए बिल्कुल रेडी रहता है यह आप देख सकते हो इसकी तीन बार आपको काट लगानी है जिससे की अच्छी तरीके से यह बजरी और सिमेंट का मिक्सब तयार हो जाए उसके बाद में यह आप देख सकते हो इस तरीके से यह गमले बनाते हैं तो वह बनाने का जो तरीका है वह अभी आपको हम बताएंग यह आप देख सकते हो इस तरीके से खड़ा तैयार करो और इसमें पानी बरना है पानी इसमें ज्यादा ना डाले अब इस तरीके से इसमें जो यह खड़ा है उसमें यह बजरी डाल रहे है जिसे कि पूरी बजरी और जो मसाला बनाया हुआ है वह आराम से मिक्सप हो जाएग और इसमें ये पानी मिल जाएगा गिला जो है अच्छी तरीके में ये हो जाएगा उसके बाद में हमारे बास यदि है इसको डाइ बोलते है यह जो गंबले बने पड़े हैं इनको डाइल बोलते हैं यह 16 इंची का है और अगर आपको डाइल लेनी है तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा वहाँ से आप पूरे बारत में कहीं भी डाइल मंगवा सकते हो अब यह पानी मिलाने के बाद में एक बार कार्टिक का ओर लगा रहे हैं जिससे कि यह पानी इसमें अच्छी तरीके से मिल जाए आप देख सकते हैं यह बिल्कुल हमारा मसाला तैयार हो चुका है गमले बनाने के लिए और अब इसे कम से कम 30 मिनट के लिए हम रख देंगे उसके बाद में यह इसमें जो सीम है वह अच्छी तरीके से आजाएगी और यह अच्छी तरीके से सेट होने लाइक हो जाएगा फिर बाद में हम इसमें गमले में डालके बनाएंगे तो 30 मिनट के लिए अभी इसको रखते हैं उससे पहले जो कि तैयारी करते हैं वह हम बताएंगे यह आप देख सकते हो हमारे पास में ओयल है जो वेस्टेज ओयल हो जाता है गाडियों का वह हम यूज कर रहे हैं इसमे अगर अगर आपका जो गमला है उसका सेब खराब हो जाएगा वह अच्छी क्वालिटी नहीं बन पाएगी तो इस तरीके से आपको ओए लगाना है फिर एक मसाला है जो हमने तयार किया है यह आप देख सकते हो यहां पर आकर जो दोस्ते हैं उनको दिक्कत होती है कि सर यह मिक्सप क्या है तो एक बार मैं बता देता हूँ आपको कि इसमें जो मिक्सप हमने बनाया है वो क्या है यह हमारे पास में मार्बल का पाउडर है जो फेक्ट्रियों में मार्बल की जो फेक्ट्रिया होती है वहां से हम मंगवाते है और यह मार्केट में इजी वे में मिल ज यह 20 kg कट्टा 50- 60-ítॉ carbon यह देख सकते हो आप पानी में बिगोगे और एक पैस्ट तयार करेंगे जहindi जो इसके चारोत तरप कउरिंग करेगा जिसनें के जमलेकी इस तरीके से टालना है और फिर पानी डालेंगे ये पानी डालके इस तो अच्छी तरीके से गोलना है ये इस तरीके से आप इसे अच्छे से गोले ये गोल अच्छे से बनके तयार हो गया और इसे ज्यादा टाइट नहीं बनाना या ज्यादा पतला भी नहीं ये अच्छी तरीके से गमले के ऊपर चिपक जाए उस हिसाब से आपको ये बनाना है और इसको किस तरीके से डाल के और लगाना है वो आपको बताते है ये अच्छी तरीके से गोलना है और गोलने के बाद में ये सभी गमलों में जो गमले बनाएंगे यह 16 इंची डाई में है, इन में लगा देंगे, यह देखो यह लगाने का जो तरीका है, वो मैं बता दूँ आपको, यह देखे इस तरीके से पूरिये पर कवर हो रहा है, यह आप देख सकते हूँ, कहीं भी कोई इसमें दिख नहीं रहा, गमले का जो पीछे का बेक है, वो देख सकते हूँ, यह अच्छे से लग चुका है, इसके उपर, तो इस तरीके से आप सभी गमलों पर लगा दे, जो डाई अपने पास में हैं, उस पर लगा ले, और उसके बाद में इसमें जो पाउडर है, इसका छिड़काव एक बार करेंगे, और उसके बाद में सीदा म गमला बनाना स्टार्ट कर देंगे, यह सभी गमलों में अच्छी तरीके से मसाला लग चुका है, और इसमें अब यह सूका जो पाउडर है हमारे पास में, सीमेंट का बनाया हुआ, वो हम इसमें नीचे के तरफ पेंदे की तरफ डाल रहे हैं, जिससे की यह जिपके नहीं और जो दल है वो ज्यादा नहीं बने, अगर यह पाउडर का दल ज्यादा बनता है, तो यह टूटने का चांसिज रहते हैं, तो यह मसाला बना हुआ है, सीमेंट का सूका, उसको हम इसमें डाल दिया है, अब इसमें जो मसाला तयार किया है, वो डालेंगे, यह मसाला 16 आपको 40 परशेंट तक बरना है, जो आपका डाई है, वो 40 परशेंट तक इसमें बरनी चाहिए, जिससे कि यह सेफिसेंट है, और फिर इस तरीके से बनाएंगे इसको, आप देख सकते हो, यह कस्ती भी हमारी यहीं पर बनाई हुई है, तो नेक्स्ट जो वीडियो आएगा कि किस तरीके से यह कस्ती आप बना सकते हों, क्योंकि किचन गाडिनिंग में काफी अच्छी तरीके से आप यूटिलाइजकर सकते हो इसको बनाकर, क्योंकि इसमे धनिया है, पालक है, ऐसी सब्या आप गर पे किचन गार्डिनिंग का काम कर सकते हो तो अब मैं बताता हूँ आपको इसको किस तरीके से ये बनाते हैं ये गंबला बनाने में तीन परकार के ओजार हमारे यूज होते है चार परकार के हो गए एक तो ये पवा है दारू का आता है ये थोड़ा सेब देने में अ जीवे में ये मिल जाते हैं कारीगर वगरा में यूज करते हैं तो उसमें ये ताभी अच्छे मिलेंगे और बनाने का जो तरीका है कैसा ओजार कभी यूज करना है वो आपको मिस्त्री बताएंगे आप देख सकते हो ये जो पाउडर था आपका बजरी का वो भी थोड़ा इसके उपर चिड़क दे क्योंकि यह पानी सोग लेती है तो इस तरीके से आप इसे लगाए और अब बनाने का तरीका है वह आपको बताएंगे यह यह आप इस तरीके से इसके उपर चड़ाएं लमले के चारो तरप आपको घूमना है तो इस तरीके से यह कम से कम एक इंची का इसका जो घेराव है उपर एक इंची का बनता है क्योंकि एक इंची जित्ता मोटा होना जरूरी हे गंले को नहीं तो यह तोड़ जाएगा थोड़ा भारी गंला है ना इस वज़yards से इस तरीके से आप इसके चारो तरब गूमके और इसे बनाएं थोड़ा नीचे की साइड में भी इसमें रखना है मसाला जिसे कि पैंदा थोड़ा मजबूत रहे और चारो तरब से आप देख सकते हो इसे चड़ा दिया गया है यह आप देख सकते हो अब यह जो हमारे पास में पवा था इसकी हेल्प से इसमें चारो तरब लपाई जो करते हैं उस तरीके से यह होगी उपर गरूमाला लगानी है और नीचे से इसको फिनीशिंग करेंगी यह इस तरीके से आप देख सकते हो पूरा फिनीश हो गया इस त अंदर से बिल्कुल सेफ अच्छा हो जाएगा और जो किस तरीके से करना है वो भी आप देख सकते हो यह गमले को आप एक जगह रखे और उपर से खुद ही गूमते रहें गमले के चारो तरफ बिल्कुल अच्छी तरीके से यह तैयार हो चुका है गमला यह इसकी कनारी है वो उपर से हम बनाएंगे यह आप देख सकते हो यह इसकी कनारी है बोडर है वो बन चुका है इस तरहिके से बना लेख अब जो ओल्रेडी बताते हैं यह गमले मारे पास में बनाए हुए है इसको निकालने का जो तरीका है वह थोड़ा सा आपको बता देए इजी है ज्यादा हार नहीं है इसको उल्टा करने के बाद में आदा एगंठा आपको इसे रखना है तो यह अपने आप जगह छोड़ देगा यह देखो कित जहाँ कलर सकते हो तो इस तरीके से सारे गमले आप निकाल ले दोस्तों उमीद करते हैं आपको वीडियो अच्छा लगा होगा अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और सेयर करें दन्यवाद दोस्तों